हेलो दोस्तों, जो लोग भी भारत से दुनिया के दूसरे देशों में या इसके अलावा दुनिया के दूसरे देशों से भारत में Travel करके आ रहे हैं, इन सभी लोगों के लिए एक ज़रूरी जानकारी सामने आ रही है, जिसमें कि ये बताया जा रहा है कि Central Board of Indirect Taxes and Custom अधिकारियों को सभी एयरलाइंस कंपनियों को पैसेंजर्स का पीएनआर डिटेल शेयर करना कंपलसरी हो गया है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग भी एयरलाइन से Travel करने वाले हैं, उन सभी पैसेंजर्स का Travel से 24 घंटे पहले उनका सारा डिटेल यहाँ पर नेशनल कस्टम अधिकारियों को शेयर करना अब यहाँ पर कंपलसरी हो गया है। आपको बताते चले कि बीते कल ये जानकारी सामने आई है सीबीआईसी अधिसूचना के अनुसार एयरलाइंस कंपनियों को इन अधिकारियों के साथ 19 डेटा पॉइंट साझा करना होगा, जिसमें कि जो भी पैसेंजर्स फ्लाइटों से Travel करके जाएंगे उन सभी लोगों का नाम, Travel की तारीख, इसके अलावा ऑल अवेलेबल पेमेंट और बिलिंग इन्फॉर्मेशन, साथ ही साथ उन सभी लोगों के क्रेडिट कार्ड का नंबर और इसके अलावा वो लोग Travel क्यों कर रहे हैं, उनके सामान की क्या स्थिति है, सीट की जानकारी और इसके साथ साथ उन लोगों ने जिन Travel एजेंट से अपनी टिकट बुकिंग करवाई है, इन सभी की जानकारी अब एयरलाइंस कंपनियों को सीबीआई के अधिकारियों को देना अब कंपलसरी हो गया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताते चले कि इस कदम के साथ भारत अब 50 देशों की सूची में शामिल हो गया है, जो कि इंटरनेशनल पैसेंजर्स का पीएनआर डिटेल भी अब इकट्ठा करने लगा है। सीबीआई की तरफ से यहाँ पर यह भी जानकारी सामने आई है कि यदि कोई एयर ऑपरेटर इस नियम को फॉलो नहीं करता है तो इन सभी लोगों के ऊपर यहाँ पर 25,000 से लेकर 50,000 रुपये तक का जुर्माना लगाया जाएगा। हालांकि इसको लेकर कोई खास जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन ये ज़रूर बताया जा रहा है कि ये ये कदम इसलिए उठाया जा रहा है ताकि जो भी बैंक के ऋणी हैं, यदि वो बैंक का लोन नहीं चुकाते हैं और ऐसे सभी लोग यदि देश से भागने की कोशिश कर रहे हैं तो इन सभी लोगों को एयरपोर्ट पर रोका जा सके। तो दोस्तों, ये इस वक्त की एक लेटेस्ट खबर सामने आ रही थी कि जो भी पैसेंजर्स अब भारत से Travel करके दूसरे देशों में जाएंगे, उन सभी लोगों का पीएनआर डिटेल अब यहाँ पर एयरलाइंस कंपनियों को देना कंपलसरी होगा।